नमस्कार, SM NEWS में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और आप देख रहे हैं SM NEWS। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर अंबेडकर बौद्ध महासभा के अध्यक्ष R S Gautam जी। साथ ही ये एक केंद्रीय शिक्षक भी हैं तथा ये एक समाज सेविका। सर, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद। नमो बुद्धाय, जय भीम।
सर, मेरा आपसे एक सवाल है कि बौद्ध धर्म को, बौद्ध भगवान को सम्बुद्ध भी कहा जाता है, तो इस सम्बुद्ध का क्या महत्व है, इसके बारे में आप हमें कुछ बता सकते हैं?
सम्यक सम्बुद्ध, सम्यक सम्बुद्ध का मतलब अपना ज्ञान से वर्जित किया है। सिद्धार्थ गौतम ने जब अभिधम्म ज्ञान प्राप्त से पहले जब अपने घर को छोड़ा और छोड़ने के बाद जब सबसे पहले वो अलार कलाम के आश्रम में गए और आश्रम में जाने के बाद वहाँ से उन्होंने कहा कि अलाम के जो उनका गुरु था अलार कलाम, कि मुझे अपने धर्म में या अपने ज्ञान से मुझे शिक्षा प्रदान करे। तो जो अलार कलाम के पास जो शिक्षा थी उन्होंने उसका संपूर्ण बता दिया और बताने के बाद उनसे कहा, देखिए कि मैं एक बुजुर्ग बूढ़ा हो चुका हूँ और मैं चाहता हूँ आप मेरी इसका संघ का नायक बने। सिद्धार्थ गौतम ने कहा कि इससे ऊपर आप बताए। तो उन्होंने कहा कि जो मैंने मेरे पास ज्ञान था मैंने बता चुका हूँ, इसके आगे मेरे पास कुछ नहीं है। उन्होंने कहा कि इससे आगे बताइए और कौन है। तो उन्होंने कहा कि, कि रामपुत्र नाम का एक ऋषि है, आप उसके पास जाइए। तो वहाँ से सिद्धार्थ गौतम वहाँ से चल देते हैं और चलने के बाद वो जो आप कहने ऋषि थे उनके पास, रामपुत्र थे उनके पास जाते हैं और जाने के बाद उनको नमन करते हैं। नमन करने के बाद कहते हैं कि, कि ऋषि महोदय, आप मुझे, गुरुजी आप मुझे कुछ अपना ज्ञान प्राप्त दें ताकि मैं बौद्ध धर्म का विकास कर सकूं। तो अलार कलाम ने बहुत ही उनको विद्या सिखाई और सारी विद्या सिखाने के बाद जब परिपूर्ण हो गए और सिद्धार्थ गौतम ने बहुत जल्दी वो अपनी शिक्षा ग्रहण कर ली। तो उन्होंने भी कहा कि देखिए मैं बुज़ुर्ग हो गया हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप हमारे संघ का नायक बने। तो उन्होंने कहा कि गुरुजी मैं इससे भी आगे जाना चाहता हूँ, ज्ञान प्राप्त करना चाहता हूँ, अगर कोई है तो मुझे बताइए। कहला मेरे पास जो ज्ञान था मैं आपको दे चुका हूँ। ठीक है, वहाँ से निकलने के बाद वो वहाँ से चलते हैं, बोध गया के अंदर आते हैं। बोध गया के अंदर आने के बाद वो वट वृक्ष के नीचे एक समाधि के लगा के बैठ जाते हैं और समाधि लगाने के बाद इतने कमज़ोर हो जाते हैं, इतने वैसे हो जाते हैं कि उनका जो पेट है वो कमर से ले जाता है और चलने में भी मुश्किल हो जाती है। तो उसी समय जो वहाँ की सेनानी लड़की थी गांव के पास की, तो उन्होंने एक मन्नत मांगी थी, अगर मेरे पुत्र उत्पन्न हो गया है, हो जाए तो मैं वट वृक्ष देवता की पूजा करूँगी। तो उन्हें संयोग से उनका पुत्र उत्पन्न हो गया। तो उन्होंने एक अपनी दासी जो पूर्णा नाम की दासी थी उसको भेजा, अगर जाओ जो वट वृक्ष के नीचे सफाई करके आओ, आज हम उनकी पूजा करेंगे। वो चैत की अमावस्या वो थी पूर्णमासी।
तो वो जब पूर्णा नाम की दासी वहाँ पर आती है और देखती है कि वहाँ तो साक्षात्कार एक आदमी देवता बैठा है। उनने भगवान को देवता, सिद्धार्थ को देवता समझ करके वो वापस जाती है और कहती है कि रानी साहिबा आज तो वृक्ष वृक्ष के देवता पधारे हैं। कहले ऐसी बात है? कहले झूठ तो नहीं? नहीं, बिल्कुल सत्य है। अगर ये सही बात होगी तो मैं आपको अपनी कन्या मानूँगी। तो वह वहाँ पर बहुत सारी खीर, अच्छी स्वादिष्ट खीर बनाई जाती है और खीर सोने की थाली में लेकर के वहाँ पर आती है और आने के बाद जब देखती है तो वहाँ पर वाकई में वो तो सिद्धार्थ गौतम बैठे हैं। और वो कहती है, हे वृक्ष वृक्ष के देवता, मेरी मन्नत पूरी हुई, आप इस इस खीर को स्वीकार करें। तो सिद्धार्थ गौतम कहते हैं कि नहीं, मैं कोई देवता नहीं हूँ, मैं एक आम इंसान हूँ, मैं तपस्या के लिए बैठा हूँ। तो वो कहती है फिर नहीं, आप वृक्ष वृक्ष के देवता हैं, आप मेरी खीर स्वीकार करें। और तीसरी बार भी जब कहती है आप मेरी खीर स्वीकार करें तो वो सिद्धार्थ गौतम उस खीर को ले लेते हैं और लेने के बाद वो निरंजना नदी के तट पर जाते हैं और जाने के बाद नहा करके उस खीर को वो खाते हैं, उनचास गिलासों में खाते हैं, उनचास उनचास दिन के लिए पूरा होता है। और खाने के बाद उनके शरीर में संचार होता है, कुछ फुर्ती आती है और फुर्ती आते के बाद सोचते हैं कि अब इसका अब कोई फ़ायदा नहीं भूखे मरने का। तो इस वजह से जो उनके पंचवर्गीय भिक्षु थे वो उसको छोड़कर चले जाते हैं। इसके बाद भगवान बुद्ध वहाँ से उठते हैं और उठने के बाद पीपल के वृक्ष के नीचे जो निरंजना नदी के तट पर है, पीपल के वृक्ष के नीचे बैठते हैं और बैठने के बाद वो साधना में लग जाते हैं और साधना में लगने के बाद उनको ज्ञान प्राप्त होता है, अपने ज्ञान प्राप्त होता है। और उसमें पता लगता है कि ये आर्य सत्य क्या है, कि ये संसार में दुख ही दुख है, दुख का कारण है और दुख का निवारण है, दुख के निवारण का रास्ता है। इस तरह से उनको ज्ञान प्राप्त होता है और वो था बैसाख की पूर्णिमा। तो इस वजह से सम्यक बुद्ध वही होता है जिसको अपने आप ज्ञान प्राप्त होता है, कि उनका गुरु नहीं होता है। तो सिद्धार्थ गौतम ने भी, और वो सम्यक वो होता है जो अपने अभिज्ञान को दूसरे लोगों में बांटता है और दूसरे लोगों में उसको समझाता है, दूसरे लोगों में उसको बांटता है। इस वजह से सिद्धार्थ गौतम सम्यक सम्बुद्ध हुए हैं। उन्होंने जो उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था वो संसार के सभी लोगों में अपना ज्ञान उसको बांटा है। और इसी के साथ कहा जा सकता है अगर सिद्धार्थ गौतम सम्यक सम्बुद्ध थे।
सर, आपका धन्यवाद हमारे चैनल से बात करने के लिए। जय हिंद।
Thank you. और आपको पुनः नमो बुद्धाय, जय भीम।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।